सलाखों की पीछे पहुंची राखी सावन्थ शर्लिन चोपड़ा से पंगा लेना राखी को बढ़ा महंगा TV रियालिटी शू बिग बॉस मराथी सीजन 4 में नजर आचुकी राखी सावन्थ इस समय पुलिस की हिरासत में है उन्हें शर्लिन चोपड़ा की शिकायत पर पुलिस ने गिरफतार कर लिया है दरसल राकी और शर्लिन चोपड़ा के बीच जुबानी जंग काफी समय से चल रही थी बिग बॉस 16 के लिए जब बिग बॉस के घर में साजित खान का प्रवेश हुआ था उस समय शर्लिन चोपड़ा ने साजित खान के प्रवेश का न सिर्फ विरोत किया था बलकि उनके खिलाफ शिकायत भी दर्च कर वाई थी शर्लिन चोपड़ा का ये कहना है कि मेरे साजित खान और राजकुंद्रे के बीच मद्भेद चल रहा है और उस विशे पर राखी बीच में कूद पड़ी है 9 नवंबर को शर्लिन ने राखी के खिलाफ पुलिस में शिकायत दर्च कर आई थी और उसी शिकायत पर कारवाई करते हुए मुंबई पुलिस ने राखी सावंत को हिरासत मिलिया है तो कुल मिला कर ये कहना गलत नहीं होगा कि शर्लिन चोपड़ा से पंगा लेना राखी को फिलाल भारी पड़ता दिख रहा है शर्लिन चोपड़ा ने ये भी बताया है कि उनके घर आदिन ये कहने आये थे कि राखी को माफ कर दीजिए जिसके लिए शरलीन ने कहा मैंने ऐसा करने से मना कर दिया है आपको बता दे कि शरलीन चोबडा ने राखी के खिलाफ defamation फाइल किया है और अब देखना ये होगा कि वर्बल फाइट से शुरू हुई ये जंग आखिरकार कहा जाती है खुद शरलीन चोबडा ने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर पोस्ट करकी ये जानकारी दी है कि उन्हों ने जो राखी के खिलाफ शिकायद की थी उस पर एक्शन लेते हुई पुलिस ने उड़े हिरासत में लिया है टीवी और इंटर्टेंट्मेंट से जुड़ी इसी तरह की खबरें लगातार पाने के लिए आप जुड़े रहिए हमारे चैनल से और अपनी प्रतिक्रिया कमेंट्स के जरीए अब तक सब्यों पहुचाएं